चलिए दोस्तों नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI पर। और कैसे आप लोग हैं, तो आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि जहां पर भी होंगे आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों। और इस क्लास में देखिए छोटी सी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दोस्तों कुछ जानकारी प्रोवाइड करूंगा। सुबह आज दस बजे आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, तो मैंने सोचा कि दोस्त आपको कोई ना छोटी सी वीडियो बना करके कुछ जानकारी प्रोवाइड करें, आप लोगों से बातचीत की जाए। यहाँ पे दोस्तों एक क्वेश्चन आपको सामने दिखाई दे रहा है कि इस दी गई आकृति में टोटल कितने विकर्ण हैं। दोस्त आप जानते हो कि कोई भी अगर चतुर्भुज हो गया, मान लीजिए जैसे हम यहाँ पे दोस्तों चतुर्भुज की अगर बात करते हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि इस चतुर्भुज में कुल कितने विकर्ण हैं, आपको दोस्त पता है कि यहाँ पे देखिए ये क्या होता है, ये आपका दोस्त शीर्ष होता है, वर्टिक्स हो गया। यहाँ पर भी दोस्त आपका क्या हो गया, तो ये आमने सामने वाली जो लाइन मिलती है यही दोस्त क्या होता है, विकर्ण होता है, जिसको इंग्लिश में डायगोनल कहते हैं। उसी प्रकार से इस शीर्ष से दोस्त इस सुर उसके सम्मुख वाले शीर्ष को मिलाने वाली जो लाइन होगी वो क्या कहलाएगी दोस्तों, आपकी विकर्ण कहलाएगी। इसमें टोटल इस चतुर्भुज में दो विकर्ण हो गया। चतुर्भुज क्या होता है, मतलब चार भुजाओं से मिलकर के बनी हुई बंद आकृति दोस्तों चतुर्भुज कहलाती है। उसी प्रकार से चतुर्भुज हो गया, पंचभुज हो गया, खटभुज हो गया, अष्टभुज हो गया। दोस्तों किसी भी आकृति में कुल कितने विकर्ण है, तो इसको दोस्त एक फार्मूले के माध्यम से हम लोग ज्ञात करेंगे, क्योंकि एग्जामिनेशन में हमारे पास इतना समय नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे फार्मूला क्या होता है, फार्मूला आपका दोस्तों होता है इसका n into n minus three, n into n minus three upon दोस्तों क्या होता है, टू होता है। एन क्या होती है, भुजाओं की संख्या होती है। एन क्या होती है, भुजाओं की संख्या होती है। देखिए इस चतुर्भुज में दोस्तों टोटल भुजाएं कितनी है, चार है, तो एन के प्लेस पे क्या रख देंगे, चार रख देंगे। चार माइनस तीन कितना हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा दोस्तों, टू हो जाएगा। तो दो से चार कटेगा दोस्तों, कितना आ जाएगा, इक्वल टू टू आ जाएगा। इसमें कुल दो विकर्ण है। उसी प्रकार से अब इस वाले फिगर में आपको बताना है टोटल विकर्णों की संख्या कितनी है। तो ये दोस्तों सबसे पहले तो ज्ञात कर लीजिए दोस्तों कौन सी आकृति है। तो देखिए एक भुजा हो गया, यहाँ पे दो भुजा हो गया, तीन भुजा हो गया, चार भुजा दोस्तों, पांच भुजा, छह, मतलब कि खटभुज दोस्तों छह भुजाओं से मिलकर के बनी आकृति है। तो यहाँ पे फार्मूला है n into n minus three upon two है। एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, भुजाओं की संख्या, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, ब्रैकेट में n minus three equal to क्या हो जाएगा दोस्तों आपका थ्री हो जाएगा, डिवाइडेड बाई क्या है दोस्तों आपका टू हो जाएगा। दो तिहाई कितना हो गया दोस्तों, छह हो गया, तीन तिहाई कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C, B, sorry B for Bahadur boy, ठीक ना। तो दोस्तों बी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि इस दी गई कुल आकृति में आपके टोटल नौ दोस्तों आपके विकर्ण हैं। क्लियर हो गया सभी लोगों का। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको देखिए प्रैक्टिस अधिक से अधिक क्वेश्चनों पे करनी पड़ेगी, तभी दोस्त आपके अंदर स्पीड आएगी, एक्यूरेसी आएगी, तभी हमारे दिमाग में पूरी चीजें सेट होगी। जब तक दोस्तों आप बार बार चीजों का रिवीजन नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, चीजें भूल जाती हैं। आप अगर सोचें कि मैं दो दिन एक दिन मैंने कोई भी चैप्टर पढ़ लिया, बस मेरे छुट्टी हो गई, अब उसके बाद नहीं पढ़ना है, मेरी तैयारी हो गई, तो दोस्तों ये आप बिल्कुल मत सोचिएगा। बार बार आपको रिविजन करना पड़ेगा, तभी वो चीजें लंबे समय के लिए दिमाग में दोस्त क्या होती हैं, सेट होती हैं। आप देखिए दोस्त इस प्रकार से सारे आपके जितने भी नॉन वर्बल के सेक्शन हैं, ये 27 तारीख से दोस्तों इसमें क्लास स्टार्ट होने जा रही है। एक छोटी सी जानकारी ये भी आपको दे देता हूँ। अगर आप रीजनिंग की तैयारी करते हैं किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, चाहे बीडीओ एग्जामिनेशन हो गया या सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, पुलिस का एग्जामिनेशन हो गया, एसआई का हो गया, UPSSSC का कोई एग्जामिनेशन हो गया, आने वाली दोस्तों बीडीओ हो गई, आने वाला मंडी परिषद, जो भी आपकी वैकेंसी है, जूनियर असिस्टेंट वगैरह दोस्तों हो गया, उसमें आप जिसमें रीजनिंग आती है उसके लिए दोस्त आपका अर्जुन बैच चलाया जा रहा है, जिसमें रीजनिंग की कंप्लीट आपको तैयारी करवाई जा रही है दोस्तों। अगर उस बैच में आप कंसेप्चुअल चीज भी पढ़ना चाहते हैं तो रिकॉर्डेड मोड में सारी क्लास आपकी अवेलेबल उसमें है और उसमें आपको जबरदस्त रीजनिंग की प्रैक्टिस कराई जा रही है। जितने भी रीजनिंग के चैप्टर हैं, एक दिन पहले आपको पीडीएफ दी जाती है, अगले दिन उसको दोस्तों सॉल्व करवाया जाता है। देखिए अभी दोस्त इस बैच में आपको सर ने ऑफर प्रोवाइड किया है और यह ऑफर सिर्फ 20 मार्च तक वैलिड है, 20 मार्च के बाद क्लोज हो जाएगा। ऑफर में सिर्फ 199 में दोस्तों इस बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं और अपनी रीजनिंग को स्ट्रांग बना सकते हैं। तो नॉन वर्बल का जितना भी दोस्त आपका चैप्टर है, नॉन वर्बल पार्ट में 27 मार्च से दोस्त क्लास उसमें आपकी स्टार्ट होने जा रही है। तो आप लोग अभी तक दोस्त अगर नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से दोस्त एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और इस बैच में एंट्री लीजिए। देखिए आपको दोस्त प्रवेश लेते समय आपको कूपन कोड यहाँ पे करेगा अप्लाई, दोस्तों कूपन कोड मांगेगा, तो आपको ये कोड उसमें डालना है वीडीओ। अगर वीडीओ विदाउट स्पेस आपको डालना है, यह कोड डालते हैं तो दोस्तों 199 में दोस्तों कंप्लीट उस बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं और अपनी रीजनिंग को स्ट्रांग बना सकते हैं। चलिए तो दोस्तों एक छोटी-छोटी जानकारी मैं बीच में आपको प्रोवाइड करता रहता हूं, इससे आपकी जानकारी बूस्ट हो और जो नए बच्चे हैं उनको जानकारी से अवगत कराना हम लोगों को काम होता है, तो इसको अन्यथा बिल्कुल मत लिया करिए दोस्तों कि प्रचार करना होता है, ऐसे करना होता है, वैसे करना होता है। जिन बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया है बाद में वही कमेंट करते हैं कि सर मेरा छूट गया, मुझे जानकारी नहीं चल पाई थी, मुझे पता नहीं चला था। इस तरह से तो जिनके लिए दोस्तों जो नए बच्चे हैं नहीं जाने हैं वो एडमिशन इसमें लीजिए आप दोस्तों और अपने रीजनिंग को मजबूत बनाइए ताकि भविष्य में किसी भी एग्जामिनेशन के लिए दोस्तों आपका रीजनिंग में इसको बेहतर हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मस्त रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी अगली क्लास में। नमस्कार।